नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका emergency express में। दोस्तों आज बात करेंगे Myaesthenia Gravis के बारे में। Myaesthenia gravis, myo plus asthenia plus gravis. Myo मतलब मसल, एस्थीनिया मतलब वीकनेस, ग्रेविस मतलब सीवियर, यानी कि सीवियर मसल वीकनेस वाली डिजीज। Myaesthenia Gravis किन लोगों में ज़्यादा होती है? दोस्तों फीमेल्स और मेल्स दोनों में होती है, लेकिन फीमेल्स की बात करें तो 40 साल से कम की फीमेल्स और मेल्स की बात करें तो 60 साल के ऊपर के मेल्स में ये बीमारी होने के चांसेस ज़्यादा होते हैं। Myaesthenia Gravis क्यों होती है? दोस्तों Myaesthenia Gravis एक ऑटो इम्यून डिजीज़ होती है। ऑटो इम्यून डिजीज़ का मतलब हमारी बॉडी हमारी सेल्स के अगेंस्ट एंटीबॉडीज़ बनाने लगती है, इसको बोलते हैं autoimmune disease. Myaesthenia gravis भी एक ऑटो इम्यून डिजीज़ होती है जिसमें neuromuscular junction, neuromuscular junction मतलब जहां पे नर्व मसल को सप्लाई करती है, neuromuscular junction की post synaptic membrane पर पाए जाने वाले acetylcholine receptors के डिस्ट्रक्शन की वजह से acetylcholine proper skeletal muscles को नहीं मिलता है, जिसकी वजह से skeletal muscles में प्रॉपर कॉन्ट्रैक्शन नहीं होता है और वीकनेस आ जाती है। दोस्तों अगर हम सिम्टम्स की बात करें तो Myaesthenia Gravis के सिम्टम्स याद करने की कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि इसमें जितनी भी skeletal muscles होती हैं वो सारी की सारी वीक हो जाती हैं। अब हम ऊपर से नीचे की तरफ बात करें हेड टू टो, तो सबसे पहले ये आता है यानी फोरहेड। फोरहेड की जितना भी हम इस पे नॉर्मली रिंकल्स डाल सकते हैं, लेकिन जब मसल वीक हो जाएगी तो ये फ्लैट हो जाएगा, यहाँ पे आप रिंकल्स नहीं डाल पाएगा। जो Myaesthenia Gravis का पेशेंट होगा उसके यहाँ पे रिंकल्स एब्सेंट हो जाएंगे। दूसरा, आइज़ की बात करें तो आइज़ में जो अपर आईलिड होती है वो ज़्यादा देर तक आप खोल नहीं पाओगे, जिसकी वजह से अपर आईलिड बंद होना शुरू हो जाएगी, आंखें पूरी खुलेंगी नहीं। इसको बोलते हैं drooping of upper eyelid is known as ptosis. इसके अलावा एक की जगह दो दो चीज़ें दिखाई देंगी, धुंधला दिखाई देगा, यानी Diplopia और ब्लरिंग ऑफ विजन भी इसमें मिलेगा। इसके बाद नीचे की तरफ आओ तो आपकी मसल्स ऑफ मैस्टिकेशन आ जाती हैं। मसल्स ऑफ मैस्टिकेशन ये जब आपकी वीक हो जाएंगी तो लगातार पेशेंट खाने कंप्लेन करेगा कि मैं खाना खाता हूँ, थोड़ी देर चबाने के बाद मैं थक जाता हूँ, ज़्यादा देर तक चबा नहीं पाएगा, च्यू नहीं कर पाएगा, क्योंकि muscles of mastication skeletal muscles होती हैं, ये भी वीक हो जाएंगी, पेशेंट ज़्यादा देर तक च्यू नहीं कर पाएगा, यानी डिफ़िकल्टी इन च्यूइंग, खाना नहीं खाने, इसकी वजह से खाने में दिक्कत होगी। इसी तरीके से स्वालो करने में भी दिक्कत होगी। फिर अगर यहाँ की मसल्स अपर ये शोल्डर गर्डल्स की मसल अगर इन्वॉल्व हो जाएंगी तो हाथ पूरा उठेगा नहीं प्रॉपर, कोई चीज़ उठाएगा तो छूट जाएगा या प्रॉपर भारी सामान उठा नहीं पाएगा। फिर नीचे की तरफ बढ़ते हैं तो ये आपकी रिस्पिरेटरी मसल्स आएंगी। रिस्पिरेटरी मसल्स का दोस्तों अगर इन्वॉल्वमेंट हो गया तो पेशेंट को रिस्पिरेटरी मसल्स की पैरालिसिस हो सकती है और पेशेंट रिस्पायर ही नहीं कर पाएगा प्रॉपर, जिसकी वजह से पेशेंट को मैकेनिकल वेंटिलेशन की ज़रूरत पड़ जाती है, उसको वेंटिलेटर पर रखना पड़ता है। दोस्तों अगर इसके बाद अगर बैक की मसल्स इन्वॉल्व होती हैं तो ज़्यादा देर तक पेशेंट बैठ नहीं पाएगा। पेल्विक गर्डल्स की अगर मसल्स इन्वॉल्व हो जाती हैं तो पेशेंट ज़्यादा देर तक खड़े नहीं हो पाएगा, चलने में भी दिक्कत होगी, जिसकी वजह से उसका Gait disturbance हो जाएगा, उसका चलने का तरीका बदल जाएगा। दोस्तों ये तो सारे सिम्टम्स हो गए। इसके बाद Myaesthenia Gravis की डायग्नोसिस हम कैसे बनाएंगे? अगर आपके पास कोई क्लिनिक में पेशेंट आता है Myaesthenia Gravis का, तो आप उसको सस्पेक्ट कैसे करोगे और उसको कंफर्म करने के लिए क्या करोगे?
दोस्तों, सिम्टम्स के आधार पर जब हमको लगता है कि कोई पेशेंट सिम्टम्स बता रहा है और मोस्ट ऑफ द पेशेंट में सबसे कॉमन जो सिम्टम देते हैं वो Ocular पैरालिसिस, मतलब आँख की जो मसल्स होती हैं उससे रिलेटेड सिम्टम देते हैं कि मुझे यार दिखाई नहीं दे रहा है, मुझे मेरी अब आँख नहीं खुल रही है, मेरी आँख नीचे की तरफ बंद हो जाती है और मुझे Diplopia दो दो चीज़ें दिखाई देती हैं, इस तरीके के सिम्टम्स के साथ प्रेजेंट करता है। या फिर सिम्टम क्या बताएगा कि मैं सुबह उठता हूँ तब तो मैं एक्टिव रहता हूँ, उसके बाद शाम तक आते आते मेरी इतनी भी ताकत नहीं होती कि मैं बैठ पाऊँ कुर्सी पे, या लेटने पर भी इवन मेरी आंखें बंद होती रहती हैं। इस तरीके का अगर कोई आपको कंप्लेन देता है तो आप सस्पेक्ट करोगे कि Myaesthenia Gravis हो सकती है, क्योंकि Myaesthenia Gravis बहुत ही कॉमन डिजीज़ नहीं होती, रेयर डिजीज़ होती है, इसलिए अपने माइंड में लेकिन इसको रखना है कि अगर इस टाइप का कोई कंप्लेन लेके पेशेंट आता है तो उसको Myaesthenia Gravis हो सकती है। इसके बाद उसको कंफर्म करने के लिए आप क्या करोगे? उसको कंफर्म करने के लिए दोस्तों कंफर्मेटिव टेस्ट जो होता है वो तो आप ब्लड टेस्ट में आप सीधे acetylcholine रिसेप्टर के अगेंस्ट पाई जाने वाली एंटीबॉडीज़ अगर आपको मिलती हैं ब्लड टेस्ट में, तब आप कहोगे कि हाँ ये डेफिनेटिव डायग्नोसिस अब है Myaesthenia Gravis की। इसके अलावा बेड साइड क्लिनिकल टेस्ट करते हैं नियोस्टिग्मिन से। 1.5 मिलीग्राम नियोस्टिग्मिन का इंजेक्शन, इंजेक्शन आता है नियोस्टिग्मिन का, 1.5 मिलीग्राम उसका लिया, इंट्रामस्कुलर पेशेंट को लगाया। इसके बाद अगर पेशेंट के सिम्टम्स जो आ रहे हैं वो रिलीव हो जाते हैं तो हाँ ये Myaesthenia Gravis हो सकता है, प्रोबेबल डायग्नोसिस, और सिम्टम्स और इसको मिला के हम उसका ट्रीटमेंट स्टार्ट कर सकते हैं। दोस्तों Myaesthenia Gravis के कारण क्या-क्या होते हैं? दोस्तों Myaesthenia Gravis एक तो Congenital हो सकती है, यानी माँ को अगर Myaesthenia Gravis है तो उसके बच्चे को भी Myaesthenia Gravis कुछ समय के लिए मायस्थेनिया लाइक के सिम्टम्स आते हैं, मायस्थेनिया लाइक सिम्टम्स आते हैं, जिसको हम बोलते हैं Congenital मायस्थेनिया सिंड्रोम। इसके बाद दोस्तों अगर न्यूनेट्स में पाया जा रहा है तो इसको नियोनेटल मायस्थेनिया भी बोलते हैं। इसके बाद कुछ दवाइयों की वजह से, कुछ Malignancies की वजह से, यानी कुछ कैंसर्स की वजह से मायस्थेनिया हो सकती है। कुछ दवाइयों को खाने के बाद भी मायस्थेनिया लाइक सिम्टम्स आते हैं। बाकी Autoimmune diseases में Myaesthenia Gravis हो सकती है। दोस्तों कौन-कौन सी दवाइयाँ होती हैं जो Myaesthenia Gravis के ट्रीटमेंट में यूज़ करते हैं? तो सिंपल सिंपल सा फंडा है कि acetylcholine बढ़ाने वाली दवाइयाँ Myaesthenia Gravis में हम देते हैं। और दूसरी चीज़, ये ऑटो इम्यून डिस्ट्रक्शन होता है, इस वजह से इम्यूनोसप्रेसेंट्स और स्टीरॉइड्स, क्योंकि स्टीरॉइड्स भी इम्यूनिटी सप्रेस करते हैं और इम्यूनोसप्रेसेंट्स तो इम्यूनिटी सप्रेस ही करते हैं, इसलिए तीन मेनली दवाइयाँ यूज़ करेंगे। ऐसी दवाइयाँ जो acetylcholine का रिलीज बढ़ाएं, दूसरा जो इम्यूनोसप्रेसेंट्स हों, तीसरा स्टीरॉइड्स। इसलिए पेशेंट को सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं नियोस्टिग्मिन, Pyridostigmine से। इसके बाद अगर उससे रिस्पॉन्स नहीं आता है तब साथ में इम्यूनोसप्रेशन भी देते हैं। इम्यूनोसप्रेसेंट्स में आप Prednisolone जो कि स्टीरॉयड होता है वो यूज़ करते हैं। अगर उससे रिस्पॉन्स आ रहा है तो वेल एंड गुड, वही ट्रीटमेंट कंटिन्यू करते हैं मिनिमम, मिनिमम पॉसिबल डोज के साथ में। अगर उससे रिस्पॉन्स नहीं आ रहा है या कम आ रहा है तो साथ में हम Azathioprine यूज़ करते हैं। अगर उन दोनों से भी रिस्पॉन्स नहीं आता है दोस्तों तो साथ में हमको फिर रिटुक्सीमैब ऐड करना पड़ता है। अगर उससे भी रिस्पॉन्स नहीं आता है तो बाकी इम्यूनोसप्रेसेंट्स लाइक Methotrexate, Tacrolimus, इनका यूज़ करते हैं। दोस्तों, अधिकतर ये देखा गया है कि Myaesthenia Gravis के जो पेशेंट होते हैं उनमें रेट्रोस्टर्नल मास मिलता है, थाइमस का मास मिलता है। तो ऐसे लोग जिनमें बहुत ज़्यादा डिस्ट्रक्शन होता है उनके प्रोबेबल डायग्नोसिस के बाद जब कंफर्म डायग्नोसिस बना लेते हैं उसके बाद थाइमेक्टमी भी करते हैं, थाइमस को काट के निकाल देते हैं, जिसकी वजह से जो ऑटोइम्यून डिस्ट्रक्शन हो रहा होता है वो कम होता है। दोस्तों, Myaesthenia Gravis को हम तीन पार्ट्स में डिवाइड करें तो एक Ocular मायस्थेनिया जिसमें सिर्फ आंख की मसल्स का इन्वॉल्वमेंट होता है, दूसरा Generalised मायस्थेनिया जिसमें बॉडी की जितनी भी skeleton muscles होती हैं सबका इन्वॉल्वमेंट हो जाता है, और तीसरा Myaesthenia crisis जिसमें रेस्पिरेटरी मसल्स का इन्वॉल्वमेंट होता है और पेशेंट को आईसीयू में रखना पड़ता है और बहुत ही ज़्यादा एडवांस लाइफ सपोर्ट देना पड़ता है। दोस्तों, बात करते हैं Myaesthenia Gravis की प्रोग्नोसिस के बारे में। दोस्तों, Myaesthenia Gravis की प्रोग्नोसिस अच्छी होती है और मोस्ट ऑफ द पेशेंट्स जिनके पास सिर्फ Ocular मायस्थेनिया या Generalised मायस्थेनिया भी है वो अपनी लाइफ एक्सपेक्टेंसी जितनी होती है उतनी आराम से जी कर जाते हैं। लेकिन Myaesthenia crisis का अगर पेशेंट है तो सबसे पहले उसका एक्यूट एपिसोड हमको हटाना है। अगर एक्यूट एपिसोड टॉलरेट कर ले जाता है पेशेंट तो उसकी भी प्रोग्नोसिस अच्छी ही होती है।
दोस्तों, अगर वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और देखते रहें emergency express.